हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस चैनल पर। आज हम सीखेंगे चार तरीके पैसे कमाने के। क्या हैं जो चार तरीके पैसे कमाने के? अगर आप भी फाइनेंशियली क्राइसिस में हैं, आपको पैसा नहीं समझ नहीं आ रहा कि पैसा क्यों नहीं कमा रहे, या गरीब हैं या अमीर बनना चाहते हैं, तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है बहुत वीडियो। इसमें हम सीखेंगे कि पैसा कैसे काम करता है, how money works, पैसा कैसे काम करता है और हम पैसे कैसे, अगर हम उस सिस्टम को समझेंगे तो हम बेटर मैनेज कर सकते हैं, बेटर आउटपुट ला सकते हैं और पैसे को कमा सकते हैं। क्योंकि पहले पता तो होना चाहिए कि पैसा आता कैसे, अर्न कैसे किया जाता है। जब पता चल जाएगा तो हम उसके अकॉर्डिंग अपने एक्शंस डाल सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो जानते हैं, पहला आता है, पहला जो की फैक्टर है टाइम फॉर money. पहला तरीका, पहला तरीका क्या है? Time for money. अब इसका क्या मतलब है, ध्यान से समझते हैं। टाइम फॉर money मतलब जैसे आपने देखा होगा अपने मैक्सिमम 90% लोग करते हैं ये, आप अपना टाइम देते हो एज अ एम्प्लॉय, आप अपना टाइम देते हो, उसके बदले आपको पैसे मिलते हैं। इसको कहते हैं टाइम फॉर money. जैसे एम्प्लॉयज़ होते हैं, नाइन टू फाइव जॉब होती है, या जो लोग दूसरी एम्प्लॉयमेंट कर रहे होते हैं, जैसे कारपेंट्री हो गई, कुछ दिहाड़ी लगाते हैं, है ना, कुछ माली होते हैं। तो ये जो छोटी छोटी जॉब्स हैं, तो ये इसमें क्या है, आप किसी के लिए काम कर रहे हो, आप अपना टाइम दे रहे हो उस सर्विस के लिए, उसके अकॉर्डिंग आपको पैसा मिल रहा है, टाइम फॉर money. इसमें एक ड्रॉबैक है, इसमें बहुत ड्रॉबैक्स हैं। ड्रॉबैक्स ये हैं कि हर इंसान की लाइफ में लिमिटेड टाइम है, आपके पास ट्वेंटी फोर आवर्स ही हैं एक दिन में, ठीक है। इसमें आपको खाना भी है, सोना भी है, आपके डे टू डे एक्टिविटीज़ भी हैं, आपको अपने लिए रिलैक्सेशन टाइम भी चाहिए, फैमिली टाइम भी चाहिए, ठीक है। आपको जो ग्रॉसरी हैं खाने के लिए, रूम को मैनेज करने के लिए, है ना, सेल्फ पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए सौ तरह के टाइम चाहिए आपको, काम के लिए टाइम चाहिए। लेकिन अगर आपका एक फिक्स टाइम जैसे एट आवर्स टेन आवर्स आपके अगर जा रहे हैं जॉब में, तो आप अपने आप को कैसे दोगे? और अगर आपकी तबीयत ख़राब हो गई तो टाइम अगर आप, money अगर आपके टाइम से जुड़ी है तो अगर आप टाइम नहीं दे पाओगे तो आप money अर्न नहीं कर पाओगे। अगर आप ओल्ड एज में हो गए, रिटायर हो गए, अब आप टाइम नहीं दे पा रहे हो तो आप money अर्न नहीं कर पाओगे। लेकिन जो फाइनेंशियल एक्सपेंस है, जो इन्फ्लेशन है, जो बाहर की महंगाई है, वो तो बढ़ती रहेगी, वो आपके रुकने से या आपके काम ना करने से नहीं रुकेगी। तो वो एक्सपेंस कैसे काउंटर करोगे आप, ये सवाल है। तो इसलिए टाइम के साथ money को कनेक्ट करने में बहुत लिंक, बहुत खतरे वाली काम है। और money और टाइम एकदम एक्सेलरेट नहीं करता, क्योंकि आप मैक्सिमम अपना प्रोडक्टिव टाइम काम में दे देते हो तो आप अपने आप को इम्प्रूव नहीं कर सकते। और पैसा आपकी philosophy, आपकी पर्सनैलिटी के अकॉर्डिंग ही मिलता है आपको। अगर आप अपनी पर्सनैलिटी इंप्रूव नहीं करोगे तो जो टाइम दे रहे हो आप उसके अकॉर्डिंग जो पैसा मिल रहा है वो भी बढ़ेगा नहीं।
फिर आता है information for money. Information for money एक बेटर ऑप्शन है। अब इसको जानते हैं कि ये क्या है। इन्फॉर्मेशन फॉर money का मतलब है, अब इन्फॉर्मेशन क्या होती है? इन्फॉर्मेशन मतलब नॉलेज, किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन। तो इंफॉर्मेशन जैसे आ गया scientific information, day to day information, lifestyle information, health information, technology information, सबकी इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो, आप इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो, उसके बदले पैसे ले रहे हो। आप इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो, उसके बदले पैसे ले रहे हो। तो इससे फ़ायदा क्या है? इससे फ़ायदा है आपने एक टाइम इन्वेस्टमेंट की, जैसे आपने एक वीडियो बना दी और उसको अपलोड कर दिया, वो वीडियो मिलियंस लोग देखते जा रहे हैं, वो देखे जा रहे हैं, उससे आपका टाइम लिंक नहीं है। आपने कोर्सेज बना दिए, उसको एक जगह अपलोड कर दिया, उधर मेंबरशिप लगा दी, अब जो, जो चाहे, मतलब आप उसको नहीं भी रेगुलेट नहीं कर रहे हो, चेक नहीं कर रहे हो, सुपरवाइज नहीं कर रहे हो, फिर भी पैसा आ रहा है, लोग कोर्सेज ले जा रहे हैं और पढ़े जा रहे हैं। तो कोर्सेज भी वहाँ हैं और जो आ, लोगों की अप्रोच है वो बढ़ती जा रही है और आप पैसा अर्न करते जा रहे हो। तो आप इन्फॉर्मेशन से पैसा कमा रहे हो, तो ये फ्री ऑफ टाइम हो जाता है। तो अब आप पूछोगे कि जैसे एक एग्जांपल ये भी है, जैसे आपने देखा होगा जो आईआईटी प्रिपरेशन या नीट में लोगों ने आकाश, इन्होंने ऑनलाइन कोर्सेज बनाए हैं, वन ईयर मेंबरशिप, उसमें वो sixty thousand, fifty thousand, seventy thousand ले लेते हैं। उसमें आपको बुक्स प्रोवाइड करते हैं और आपको कुछ सीडी वो दे देते हैं, पेन ड्राइव वो सब, और वन वन ईयर के बाद वो एक्सपायर हो जाता है। तो उनका कंटेंट उनके पास रहा, कुछ गया नहीं, टीचर्स ने एक बार कोर्स बनाया, वो भी अर्न कर रहे हैं, आकाश इंस्टीट्यूट भी अर्न कर रहा है, सब अर्न कर रहे हैं, और उसी एक कोर्स से पता नहीं कितने लाखों करोड़ों लोगों ने पढ़ाई कर ली। तो इसको बोलते हैं ऑनलाइन लर्निंग या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना। तो इसमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना, अब आप पूछेंगे कि इन्फॉर्मेशन ज़रूरी क्यों है? इन्फॉर्मेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्फॉर्मेशन के बगैर तो कुछ है ही नहीं। अब आप पूछेंगे इन्फॉर्मेशन इतना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि अगर आप इंजीनियर ले लें, इंजीनियर से जो उसने बीटेक इंजीनियरिंग की है, जो डिग्री ली है, उसकी इन्फॉर्मेशन उसके मन दिमाग से निकाल दें। जो डॉक्टर है जिसने उसकी M B B S M D की इंफॉर्मेशन उसके माइंड से निकाल दें, तो वो क्या रहा? वो डॉक्टर नहीं है, इंजीनियर नहीं है। इंजीनियर बना ही इंफॉर्मेशन से। सारे स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, जो भी सारा एजुकेशन सिस्टम, सारी बुक्स, सब एक इंफॉर्मेशन पे चल रहा है। तो ये बहुत बड़ा स्कोप है, इसके बगैर तो इंसान एक इंसान भी नहीं बन सकता। जो लर्निंग एटिकेट, जो आप सब इंफॉर्मेशन के थ्रू ही चल रहा है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स, ये भी एक इंफॉर्मेशन है। तो information is a very key important role. तीसरा तरीका है प्रोडक्ट और सर्विस फॉर money, मतलब प्रोडक्ट और सर्विस फॉर money. इसका मतलब है कि जैसे अब आपने आसपास देखो, अभी आप देख रहे होंगे प्रोडक्ट्स होंगे, शैम्पू होगा, ऑयल होगा, नोटबुक्स होंगी, पेन होगा, ये सारे प्रोडक्ट हैं, लैपटॉप है, मोबाइल फ़ोन है, सब प्रोडक्ट है। तो इन प्रोडक्ट से क्या है, आप लोगों को प्रोवाइड, ये जैसे मेगा कंपनीज, जब बिग कंपनीज वो ये चीज़ करती हैं, वो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती हैं, लोगों को बेचती हैं, उससे अर्न करती हैं मार्कअप, जब वो प्रॉफिट अर्न करती हैं उसमें।
एमआरपी पे जब बेच के पैसा अर्न करते हैं। जैसे कोई भी प्रोडक्ट हो गया, जो भी प्रोडक्ट वो लॉन्च करते हैं, और एक सर्विस होगी। सर्विस मतलब उसी प्रोडक्ट से या कोई सर्विस प्रोवाइड करें, जैसे रिपेयरिंग रिपेयर की है, या कार वॉशिंग है ना, या कोई भी आप सर्विस, मसाज, तो वो एक सर्विस हो गई। मतलब लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करना। जैसे आपका मोबाइल ख़राब हो गया, आप ले गए शॉप पे, तो शॉप ने ठीक किया, तो वो एक सर्विस है। तो सर्विस से या प्रोडक्ट से, अब प्रॉब्लम ये है इसमें कि प्रोडक्ट बनाने के लिए अभी वर्ल्ड में ऑलमोस्ट सभी कंपनी सारे प्रोडक्ट बना चुकी है और अब ग्लोबल BUSINESS चल रहा है। अगर एक कंट्री में बन रहा है तो दूसरी कंट्री वहाँ से ले लेती है चीपर प्राइस पे, ऑनलाइन हो जाता है। तो आपका ये है कि अब आप कहीं भी हो, शिपिंग चार्जेस लगते हैं, लेकिन वो वो कहीं बन रहा है सस्ते प्राइस में, अमेज़न में, आप फ्लिपकार्ट या कहीं से भी ले सकते हो। तो आपके लिए मार्केट बहुत कॉम्पिटिटिव हो चुकी है। और ऐसा कोई नया इनोवेशन, ऐसा कोई चीज़ नहीं जो आप सोचोगे मैंने इनोवेट कर कर रहा हूँ या नई चीज़ है, क्योंकि वो ऑलरेडी मार्केट में होगी। 99% चीज़ें ऑलरेडी है मार्केट में, सब कुछ बन चुका है। और अगर आप कुछ बना रहे हो तो उसको ब्रांड वैल्यू, उसको इतना मैन्युफैक्चरिंग हाई यूनिट बनाना और उस लेवल तक ले जाने में हाई इन्वेस्टमेंट लगती है। और अगर अभी आप स्टार्ट कर रहे हो तो ये आपके लिए बहुत कॉस्टली पड़ेगा। वहीं सर्विस, सर्विस में आपको पीपल हायर करने हैं, उनको ट्रेनिंग देनी है, मैनेज करना है, टफ। तो ये भी एक टफ टास्क है। चौथा तरीका है putting someone else to work for you, किसी और को अपनी जगह काम करवाना। इसमें क्या कौन कौन काम कर सकता है? चाहे लोग काम कर सकते हैं, चाहे आपका पैसा काम कर सकता है। लोग मतलब जैसे आप हायर करते हैं, कंपनीज हायर करती हैं एम्प्लॉयज़ को, है ना। तो एम्प्लॉय होता क्या है, जैसे मैनेजर या ओनर हायर करता है। जैसे एक रेस्टोरेंट की एग्जांपल लेते हैं, अगर एक रेस्टोरेंट में एक ओनर है, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, रेस्टोरेंट में ओनर है, वो हायर कर देता है, फिर उसने कैमरा सब इंस्टॉल किए हैं, तो एम्प्लॉयज़ आते हैं, अपने आप काम करते हैं, जाते हैं। तो जो भी उसका प्रॉफिट होता है वो ओनर लेता है और एम्प्लॉयज़ को देता है सिर्फ सैलरी। तो जो भी प्रॉफिट हो रहा है, जो भी मार्जिन हो रहा है, वो ओनर्स। इसमें नेगेटिव भी है कि अगर अगर कोई अगर नेगेटिव हो जाता है, अगर नहीं सेल होती तो उसका जो सारा लॉस है वो ओनर को ही सहना पड़ेगा। ओनर जो एम्प्लॉयज़ है उनको तो सैलरी से मतलब है। तो रिस्क फैक्टर भी है इसमें, रिस्क फैक्टर है इसमें। इसमें डिफ़िकल्ट टू मैनेज पीपल, उनको ट्रेन करना बहुत इन्वेस्टमेंट लगती है। तो ये आ गया आपके लिए लोग काम करें, मतलब आप बैठे हो साइड में, लोग आपके लिए काम कर रहे हैं और उसका जो शेयर ऑफ प्रॉफिट है वो आप अर्न कर रहे हो। बड़े बड़े मॉल्स हैं, उनका कोई ओनर कहीं है, उन्होंने हायर किए हुए हैं सारे सुपरविजन, ये सब कैमरा से सब सुपरवाइज हो रहे हैं, वहाँ आपने सुपरवाइज़र बना दिया, मैनेजर बना दिए, लेकिन जो ओनर है वो कहीं साइड में बैठा है, ठीक है। तो वो जो भी हाँ प्रॉफिट हो रहा है, ओवरऑल प्रॉफिट वही अर्न कर रहा है और रिस्क फैक्टर भी वही, रिस्क फैक्टर भी वही देख रहा है। आ, इसमें थोड़ा सा रिस्क है। फिर आता है money work for you. Money मतलब पैसा। अगर जैसे आपके पास कहीं मेगा मेगा बिलियनियर्स हो, मेगा बिग कंपनीज हैं, जैसे आपके पास करोड़ों रुपए हैं, आप बैंक में डालते हो दस परसेंट के, तो आपको वो जो दस परसेंट है वो आप घर बैठ के कमाओगे, तो इसको बोलते हैं इंटरेस्ट, घर बैठ के पैसा कमा रहे हो, तो पैसे से पैसा कमा रहे हो। आपने क्या किया, पैसे से रियल एस्टेट BUSINESS खरीदा और आ, उनको किराए पे चढ़ा दिया, हर मंथ पैसे आ रहे हैं, तो आपने पैसा इन्वेस्ट किया, पैसे से पैसा आ रहा है, पैसा ही आपके लिए काम कर रहा है। तो इसके लिए आपके पास ह्यूज अमाउंट ऑफ money होनी चाहिए, तभी आपको बिग इंटरेस्ट एक मार्जिन होगा जिसका कोई अफेक्ट पड़ेगा, नहीं तो अगर छोटे में तो कुछ मार्जिन भी नहीं पड़ेगा। हंड्रेड रुपीज़ में अगर दस परसेंट करोगे दस रुपये कैसे करोगे आप उसमें मैनेज, तो वो चीज़ है। तो आपको बिग मैनेज, इसमें इसमें भी एक रिस्क फैक्टर है, और इतना पैसा आपके पास आएगा कैसे? तो ओवरऑल अभी तक हमें हमें जो लगा है वो है कि इंफॉर्मेशन जो एक ऐसी चीज़ है जैसे पहले सीखा जा सकता है, बहुत ईजी टू एक्सेस है, सीखो सिखाओ, उससे पैसा कमाओ, फिर जब पैसा आने लगे फिर उसमें उस इंफॉर्मेशन से प्रोडक्ट और सर्विस है ना, money वर्क फॉर यू, उसके लिए एम्प्लॉयज़ हायर करो, आगे टीम बनाओ, ऐसे चलाओ। लेकिन फर्स्ट स्टेप जो हमारे चार तरीकों में जो सबसे फेवरेबल है, अगर आपके पैसा नहीं है तो इंफॉर्मेशन। और एलन मस्क ने कहा था कि हमको लगता है हमको आता है, people think they are smart but they are not. अगर स्मार्ट होते तो क्या हम गरीब होते, फाइनेंशियल क्राइसिस में होते, सैड होते, डिप्रेस्ड होते? नहीं, अगर हम स्मार्ट होते तो हम अभी RICH होते, सारे रिसोर्सेज होते हमारे पास। एक मेरी अपने एक्सपीरियंस से एक फ़िलॉसफी है, दो कोट्स हैं जो लाइफ की आपकी मतलब reality बताती है। ये दो कोट्स हैं जिसको समझ आ जाए वो समझ पाएगा कि लाइफ कैसे काम करती है। पहला कोट ये है, life is a philosophy, if your philosophy don't match to reality change your philosophy. अगर आपकी फिलॉसफी जो है वो reality के साथ मैच नहीं करती, को रिलेट नहीं करती, then change your philosophy. अपनी जो सोच है, आपकी सोच है, जैसे अगर आप सब बोलते हो कि पैसा ज़रूरी नहीं है, है ना, पैसा ज़रूरी नहीं है, मन की खुशी के लिए पैसा ज़रूरी नहीं है, और आपकी इस फिलॉसफी के कारण आपके पास पैसा भी नहीं है और आपको पता चल रहा है पैसा ना होने की वजह से दुख ही दुख होता है जीवन में, तो अपनी फिलॉसफी बदलनी पड़ेगी, क्योंकि आप गरीब रह के खुश नहीं हो सकते, क्योंकि reality अगर पैसे पर डिपेंड है तो पैसा कमाना पड़ेगा, तो फिलॉसफी बदलनी पड़ेगी। Life is a game and if you are losing it don't blame God for your failure, rather start learning how to play. Life एक गेम है, अगर गेम के साथ रिलेट करें तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस मानता हूँ कि life is maximum majority correlate करता है चेस के साथ। अगर चेस खेलते हो आप तो, तो जो खेलते हैं उन्हें पता होगा। तो लाइफ और चेस नाइन्टी नाइन परसेंट मैक्सिमम वो सेम लगते हैं, जिसने बनाया वो दिमाग से बनाया। तो लाइफ और चेस एक जैसे सेम है। तो अगर आप चेस में हार रहे हो गलत चाल चल के, तो गलत चाल है, मतलब आपको पता नहीं गेम कैसे खेलते हैं, उसमें स्ट्रैटेजीज होती हैं, टेक्निक्स होती हैं, दोनों के पास सेम चाल होती हैं, सेम टाइम होता है, एक जीत जाता है एक हार जाता है, क्योंकि टेक्निक सिस्टम वो बुक्स हैं, उसके लिए सीखना पड़ता है कैसे खेलते हैं। जब आप सीख जाओगे तो आप सही चाल चलोगे तो आप जीतोगे गेम।
So thank you so much for watching this video. अगर आपको हेल्पफुल लगे, आपको अच्छा लगे, प्लीज़ प्लीज़ इसको लाइक करें और ऐसे ही जुड़ जाएं इसके साथ, और इस जो चार तरीके बताएं उनको समझने की कोशिश करें कि क्या इसमें बताया गया और हम अपनी लाइफ में कैसे इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, कैसे कोरिलेट कर सकते हैं, कैसे ऑब्जर्व कर सकते हैं इस, इन चीज़ों को। Thank you so much.